हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? आई होप कि सब अच्छे ही होंगे। तो फ्रेंड्स, मैं भी ठीक हूँ। फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ कुंदरू और आलू की सूखी सब्ज़ी, जो कि बच्चों के लिए लंच टिफ़िन के लिए परफेक्ट सब्ज़ी है। आप इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर दीजिएगा। और जो मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं, प्लीज़ मेरे चैनल को कर लीजिएगा सब्सक्राइब। बहुत ही अमेजिंग सब्ज़ी बनकर होगी तैयार। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर ले लिए हैं मैंने कुंदरू, जिनको मैंने पहले से ही वॉश कर लिया था और ये 500 ग्राम कुंदरू है। फ्रेंड्स, कोई भी ग्रीन सब्ज़ी बहुत ही ज़्यादा हमारी हेल्थ के लिए अच्छी होती है। मैंने कुंदरू को काट लिया है यहाँ पर। कुंदरू को आप किसी भी आकार में काट सकते हैं, इसको लंबा लंबा पतला पतले स्लाइस में भी काट सकते हैं। मैंने इसको थोड़ा सा आ, मतलब कि एक कुंदरू में से दो पीसेस किए हैं। आप आकार कोई सा भी दे सकते हैं। यहाँ पर मैंने आलू को भी इसी आकार में काट लिया है फ्रेंड्स। अब मैंने गैस पर रख दी है कढ़ाई। कढ़ाई में मैं डाल दूँगी ऑयल। फ्रेंड्स, जो आप देख रहे हैं मेरी कढ़ाई में जो ऑयल है ये बिल्कुल भी ज़्यादा नहीं है और इसी ऑयल में मुझे यह सब्ज़ी बनानी है और इसी ऑयल में मुझे ये परफेक्ट सब्ज़ी बनानी है। आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पर जो कुंदरू का कुंदरू को ले लिया था, आ, कट करके रखा था, तो उस कुंदरू को मैं यहाँ पर ऑयल में फ्राई कर लूँगी। फ्रेंड्स, क्या होता है कभी-कभी हम कुंदरू को ऐसे ही बनाते हैं तो कई लोगों की शिकायत होती है कि ये कच्चे रह जाते हैं हल्के फुल्के, लेकिन मैं इनको बिल्कुल भी कच्चा नहीं रहने देती हूँ। मेरा तरीका अलग ही होता है, कुंदरू को बनाने का अलग ही होता है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने कुछ कलियाँ ले ली हैं लहसुन की, इनको मैं बारीक बारीक चॉप कर लूँगी। इनको मुझे इनका पेस्ट नहीं बनाना है, सिर्फ इनको मुझे चॉप चॉप करना है, जैसे कि आप देख रहे हैं। तो इनको बिल्कुल बारीक बारीक मैं चॉप कर लूँगी। फ्रेंड्स, मैंने दो प्याज भी ले ली है, जैसे कि आप देख रहे हैं। दो प्याज में से एक प्याज को मैं बारीक बारीक चॉप कर लूँगी और एक प्याज के बड़े बड़े स्लाइस कट कर लूँगी। यह इस तरीके से आप इस रेसिपी को बनाएंगे ना तो बहुत ही इजी बन जाती है, कोई तामझाम की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं होती है, फटाफट से बन जाती है। मैं कोई पहले से तैयारी नहीं करके रखी है, सब आपके सामने है। तो एक प्याज को मैंने बारीक बारीक चॉप कर लिया है और दूसरे प्याज को मैं यहाँ पर मोटा मोटा इस तरीक़ा से स्लाइस में कट कर लूँगी। और फ्रेंड्स, अब मैं इसको बना लेती हूँ। तो कैसे बनाती हूँ प्लीज़ वीडियो को पूरा ही देखें, इसके बिल्कुल भी ना करें। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर कुंदरू भी फ्राई हो चुके हैं, आप देख सकते हैं। कुंदरू का मैं ऑयल हटाते हुए निकाल लूँगी और बहुत ही अच्छे से ऑयल इसका निकल जाता है। आप देख सकते हैं कुंदरू अच्छे से सॉफ्ट हो चुके हैं और मैंने निकाल लिए हैं। अब उसी ऑयल में मैं यहाँ पर आलू को भी फ्राई कर लूँगी। फ्लेम को मैं यहाँ पर आ, मतलब कि तेज़ ही रखूँगी ताकि मेरे जो आलू हैं बहुत जल्दी सॉफ्ट हो जाएं। यहाँ पर आप देख सकते हैं आलू भी यहाँ पर अच्छे से सॉफ्ट हो गए हैं। तो कुंदरू को भी फ्राई कर लिया है मैंने और यहाँ पर आलू को भी मैंने फ्राई कर लिया है। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं उसी कढ़ाई में जो ऑयल बचा है उसको मैंने फिर से गर्म होने गर्म मतलब था, लेकिन उसको और थोड़ा सा गर्म किया। उसके बाद यहाँ पर मैंने जीरा डाला है, इसमें कुछ डाले हैं सरसों के दाने और जो बारीक किया हुआ जो लहसुन था चॉप किया हुआ वह लहसुन डाल दिया है। लहसुन को पूरा नहीं पकाना है, हल्का सा ही ब्राउन करना है। उसके बाद यहाँ पर जो मैंने आ, दो सूखी खड़ी लाल मिर्च डाल दी है और एक प्याज जो काटा था बारीक चॉप किया वह डाल दिया है। हल्का सा मैंने प्याज को भी पकने दिया। उसके बाद यहाँ पर मोटे मोटे जो स्लाइस में मैंने प्याज ली थी उसको भी डाल दिया है। फ्रेंड्स, यहाँ पर लुक के लिए प्याज को मैंने डाला है, सॉफ्ट प्याज रहेगी तो इस सब्ज़ी में कुछ प्याज भी दिखेगी तो बहुत ही ज़्यादा यह सब्ज़ी आपको अमेजिंग लगेगी। टेस्ट में तो बहुत ही ज़्यादा बेहतरीन होती है। फ्रेंड्स, जैसे कि अभी वहाँ पर प्याज पक रही है तो यहाँ पर मैं मसालों को घोल कर ही डालूँगी। जैसे कि हम सूखे मसाले डाल देते हैं सूखी सब्ज़ी में तो क्या होता है जल्दी से कढ़ाई में सब्ज़ी लगने का खतरा रहता है। और इस तरह से मसाले आप डालेंगे ना तो जो आपकी कढ़ाई में ऑयल या फिर कोई भी चीज़ हमने फ्राई की है कम ऑयल में, जैसे कढ़ाई में लग जाती है तो हल्की फुल्की लग जाती है तो ऐसे मसाले डालने से बिल्कुल भी नहीं लगती है। और आप देख सकते हैं कढ़ाई बिल्कुल साफ़ हो चुकी है और वहाँ पर कोई भी आ, मतलब कि आलू वगैरह या कोई भी लगी हुई चीज़ नहीं दिख सकती आपको। तो फ्रेंड्स यहाँ पर मसाले पक चुके थे तो यहाँ पर मैंने डाल दिया है एक बड़ा टमाटर। तो टमाटर को भी इसी मसाले में मैं पका लूँगी। आप देख सकते हैं फ्रेंड्स यहाँ पर टमाटर को भी मैंने आ, मसाले में डाल दिया है। टमाटर भी अभी पक रहा है सब्ज़ी में तो आप देख सकते हैं ग्रेवी काफ़ी अच्छे से यहाँ पर आ, बन चुकी है। तो फ्रेंड्स मैं क्या करूँगी जैसे कि हम गरम मसाला डालते हैं सब्ज़ी में गरम मसाला सब्ज़ी डालने से पहले मैं अभी गरम मसाला डाल दूँगी। सूखी सब्ज़ी में हमेशा मैं मसाले के अंदर ही गरम मसाला डालती हूँ। ऊपर से डालने से उतना अच्छे से सूखी सब्ज़ी में नहीं मिलता है जितना अच्छे से आप ग्रेवी में डालोगे और तब उसके ऊपर सब्ज़ी डालो, क्योंकि सूखी सब्ज़ी को हमें ज़्यादा पकाना नहीं होता है, मसाले भी पके हुए हैं और यहाँ पर हमारी सब्ज़ी भी फ्राई की हुई है तो ज़्यादा इसको पकाने की ज़रूरत नहीं, इसलिए मसाला मैंने पहले डाला है। यह तरीका आपको कैसा लगा मेरा मसाला डालने का, आप ज़रूर बताइएगा। मैं तो ऐसे ही बनाती हूँ और बिल्कुल परफेक्ट मसाला मिल जाता है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर ये रेसिपी बनके हो गई तैयार। देखने में कितनी अच्छी लग रही है, खाने में भी उतनी ही अच्छी होती है। और हफ्ते में एक बार मैं यह सब्ज़ी बच्चों को देती हूँ, क्योंकि स्कूल में बच्चों के लिए सूखी सब्ज़ी ही हम सजेस्ट करते हैं, क्योंकि बच्चे बैग वगैरह में सब्ज़ी वगैरह ले जाते हैं तो वो निकलने का डर रहता है, जो कि वो थोड़ी सी तरल सब्ज़ी होती है और हमें यहाँ पर सूखी सब्ज़ी देना हम पसंद करते हैं। मैं क्या हर कोई आ, जो बच्चे हैं वो सूखी सब्ज़ी ले जाते हैं। हर कोई माँ अपने बच्चों को इसी तरह की सूखी सब्ज़ी देती है जो कि उनकी हेल्थ के लिए भी सही भी रहती है और आ, खाने में तो टेस्टी होती है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कितनी अमेजिंग ये सब्ज़ी बनके हो गई तैयार। फ्रेंड्स ये रेसिपी कैसी लगी ज़रूर बताइएगा। I hope आपको पसंद आएगी। मैं मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में एक अच्छी सी वीडियो के साथ। तब तक के लिए फ्रेंड्स।